जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, जितने भी मेरे प्यारे विद्यार्थी कक्षा 9 के छात्र हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं हिंदी पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत जो संस्कृत खंड है, संस्कृत खंड का जो चौथा पाठ है सिद्धिमंत्रा अर्थात सफलता का मंत्र। इस पाठ का यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों जो पहला गद्यांश है यहाँ तक आप लोग ध्यान देंगे। रामदासः नारायणपुरे और यह यहाँ तक है धन धान्य आदि पूर्णम अस्ति। इस गद्यांश का सरल हिंदी अनुवाद बताऊंगा। और मेरे प्यारे बच्चों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि यदि आपने इसके पहले वाला पाठ यानी जो तीसरा पाठ है यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे मेरे प्यारे बच्चों, पुरुषोत्तमः रामः, इस पाठ को मैंने पूरा पढ़ा दिया है। प्रत्येक श्लोक का मैंने अलग-अलग संदर्भ और सरल हिंदी अनुवाद बता दिया है। यदि आप वीडियो देखना चाहते हो या आप अपनी नोट्स बनाना चाहते हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाओ, वहां पर आपको क्रमशः वीडियो देखने को मिलेंगे। और यदि आप कमेंट करोगे तो मैं आपको वीडियो शेयर भी कर दूंगा। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आप ध्यान देंगे जो दूसरा पाठ है संस्कृत खंड का सदाचारः अर्थात उत्तम आचरण, इस पाठ के प्रत्येक गद्यांश का और यहाँ पर जो श्लोक दिए गए हैं सभी को मैंने पढ़ा दिया है। आपको वीडियो देखना हो तो क्रमशः प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएंगे। और मेरे प्यारे बच्चों जो पहला पाठ है वंदना शीर्षक पाठ, इस पाठ के सभी श्लोकों को मैंने पढ़ा दिया है। प्रत्येक श्लोक का मैंने अलग-अलग वीडियो प्रोवाइड कराया है, चैनल की प्लेलिस्ट में आप देख सकते हो। यहाँ पर आप ध्यान देंगे जो पांचवा पाठ है सुभाषितानि, इस पाठ का हिंदी अनुवाद क्या है, सुंदर उक्तियां, यानी पाठ का नाम है सुभाषितानि अर्थात सुंदर उक्तियां। और इस पाठ में यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, यहाँ पर जो तीन श्लोक दिए गए हैं, एक, दो और तीन, ये तीन श्लोक की भी वीडियो मैंने प्रोवाइड करा दी है और आप देख सकते हो चैनल की प्लेलिस्ट में। तो यहाँ पर जो चौथा पाठ है, क्योंकि आप ही में से एक प्यारे बच्चे ने कमेंट किया था कि सर सिद्धिमत्र पाठ से भी रिलेटेड वीडियो प्रोवाइड करा दीजिए, तो यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे सफलता का मंत्र, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। इसका संदर्भ कैसे लिखा जाएगा, तो मैंने आपको बताया है कि किसी भी गद्यांश का या पद्यांश का, चाहे संस्कृत खंड का हो चाहे हिंदी का हो, यानी गद्य खंड का हो या काव्य खंड का हो पद्यांश, आपको जब भी उसका संदर्भ लिखना है उसके शुरुआत के शब्दों को और अंतिम के शब्दों को जरूर लिखना है। जैसा कि यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे इस तरीके से शुरुआत के शब्दों को मैंने लिखा है रामदासा, फिर अंतिम के शब्द को भी लिखा है पूर्णम अस्ति। इस तरीके से काले पेन से आपको लिखना है। इसके बाद आप हेडिंग डालेंगे संदर्भ, और संदर्भ हेडिंग आप काले पेन से डालिएगा। लाल पेन से मैंने लिखा है लेकिन आपको काले पेन से ही हेडिंग डालना है।
तो संदर्भ क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों? प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी आप काले पेन से लिखिएगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हिंदी काले पेन से लिखना है। फिर के संस्कृत खंड भी आप काले पेन से लिखिएगा। के अंतर्गत सिद्धिमंत्र, पाठ का नाम क्या है? सिद्धिमंत्र, और पाठ का नाम भी आपको काले पेन से ही लिखना है, नामक पाठ से अवतरित है। तो प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड के अंतर्गत सिद्धिमंत्र नामक पाठ से अवतरित है। और इसके बाद आपको हिंदी अनुवाद लिखना है। तो चलिए मैं आपको सरल हिंदी अनुवाद बता दूं, फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको हिंदी अनुवाद लिखना है। यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान देंगे मेरे प्यारे बच्चों। रामदासः नारायणपुरे निवसति, रामदास नारायणपुर में रहता है। रामदासः नारायणपुरे निवसति अर्थात रामदास कहाँ रहता है? नारायणपुर में रहता है। निवसति अर्थात रहता है। सह नित्य ब्रह्मो मुहूर्ते उत्थाय नित्य कर्माणि करोति, अर्थात वह प्रतिदिन, नित्य अर्थात प्रतिदिन, ब्रह्मो मुहूर्तो यानी ब्रह्म मुहूर्त में, उत्थाय यानी उठकर, नित्य कर्माणि करोति नित्य कर्म करता है। वह ब्रह्म मुहूर्त में यानी वह प्रतिदिन, नित्य यानी प्रतिदिन, ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नित्य कर्म करता है। नारायणम स्मरति, और क्या करता है? नारायण अर्थात भगवान का स्मरत यानी स्मरण भी करता है। नारायणम स्मरत यानी भगवान या नारायण का स्मरण करता है। ततः परम पशुभ्यः घासम ददाति, और इसके बाद, ततः अर्थात इसके बाद, परम पशुभ्यः घासम ददाति, इसके बाद वह क्या करता है? पशुओं को, पशुभ्यः घासम ददाति यानी पशुओं को घास देता है। पशुओं को क्या देता है? घास देता है। अनंतरम अनंतरम पुत्रेण सह सा क्षेत्राणि गच्छन्ति। यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, इसका हिंदी अनुवाद क्या होगा? अनंतरम पुत्रेण, और इसके पश्चात, अनंतरम पुत्रेण इसके पश्चात वह अपने पुत्र सह सह क्षेत्राणि गच्छति, अपने पुत्र के साथ खेतों को चला जाता है। अनंतरम पुत्रेण सह यानी पुत्र के साथ सा क्षेत्राणि गच्छति, अपने खेतों को, क्षेत्राण अर्थात खेतों को चला जाता है। तत्र सह कठिनम श्रमम करोति, और वहां पर वह कठोर परिश्रम करता है। तत्र अर्थात वहां पर, सह यानी वह, कठिनम परिश्रमम करोति, और वहां पर वह क्या करता है, कठिनम यानी कठोर, श्रमम यानी परिश्रम करता है। तस्य श्रमेण निरीक्षणेन च कृषो प्रभूतम अन्नम उत्पद्यते। और क्या होता है कि उसके परिश्रम और देखभाल से, तस्य श्रमेण निरीक्षणेन चा कृषो प्रभूतम अन्नम उत्पद्यते, यानी उसके परिश्रम और देखभाल से उसकी कृषि में पर्याप्त अन्न उत्पन्न होता है। यानी उसका जो है परिश्रम जो है और उसकी जो देखभाल है, इसके फलस्वरूप क्या होता है, उसकी कृषि में पर्याप्त अन्न उत्पन्न होता है। प्रभूतम अन्नम उत्पद्यते यानी पर्याप्त अन्न उत्पन्न होता है। तस्य पशुआः हष्टपुष्टांगा सन्ति, यानी उसके जो पशु हैं स्वस्थ शरीर वाले हैं। तस्य पशुआः हष्टपुष्टांगाः सन्ति, यानी उसके जो पशु हैं स्वस्थ शरीर वाले हैं। और गृहम चा धन धान्य आदि पूर्णम अस्ति, और घर धन धान्य आदि से क्या है, परिपूर्ण है। तो इसका हिंदी अनुवाद आपको लिखना कैसे है मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान देंगे। रामदासः नारायणपुरे निवसति, इस तरीके से आपको हेडिंग डाल देना है। काले पेन से आप हेडिंग डालिएगा हिंदी अनुवाद। और क्या होगा हिंदी अनुवाद मेरे प्यारे बच्चों कि रामदास नारायणपुर में रहता है। आगे यहाँ पर ध्यान देंगे आप सभी लोग, सह नित्य ब्रह्मो मुहूर्ते उत्थाय नित्य कर्माणि करोति, वह प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नित्य कर्म करता है। यानी सा नित्य ब्रह्मो मुहूर्ते उत्थाय नित्य कर्माणि करोति, वह प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नित्य कर्म करता है। नारायणम स्मरति, और क्या करता है, नारायण का स्मरण करता है। नारायणम स्मरति अर्थात नारायण का स्मरण करता है। और ततः परम पशुभ्यः घासम ददाति, और क्या होता है कि इसके बाद पशुओं को घास देता है। ततः परम पशुभ्यः घासम ददात, यानी इसके बाद पशुओं को घास देता है। और आगे यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, अनंतरम पुत्रेण सह सा क्षेत्राणि गच्छति, और क्या होता है, इसके पश्चात वह पशुओं को घास देता है। फिर इसके पश्चात वह अपने पुत्र के साथ खेतों को चला जाता है। इसके बाद वह क्या करता है, अपने पुत्र के साथ खेतों पर या खेतों को चला जाता है। तत्र साह कठिनम श्रमम करोति, और वहां पर वह कठोर परिश्रम करता है। तत्र सः कठिनम श्रमम करोति, यानी वहां पर वह कठोर परिश्रम करता है। तस्य श्रमेण निरीक्षणेन चा कृषो प्रभूतम अन्नम उत्पद्यते, और क्या होता है, उसके परिश्रम और देखभाल से उसकी कृषि में पर्याप्त अन्न उत्पन्न होता है। और इसके बाद आप लोग ध्यान देंगे, तस्य पशुः हष्टपुष्टांगा सन्ति, और उसके जो पशु हैं उसके पशु स्वस्थ शरीर वाले हैं। और आगे यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, गृहम चा धन धान्यादि पूर्णम अस्ति, और घर में, और उसके घर में क्या है, धन धान्य परिपूर्ण है, यानी घर धन धान्य आदि से परिपूर्ण है। तो मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से इसका हिंदी अनुवाद समझ में आ गया होगा। यदि आप कमेंट करोगे तो इसके बाद का जो गद्यांश है यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों, अत्रैव ग्रामे पैतृक धनेन धनवान धर्मदासा निवसति, इस गद्यांश का भी मैं आपको सरल हिंदी अनुवाद बता दूंगा, बस आपको कमेंट करना पड़ेगा। और मेरे प्यारे बच्चों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो शेयर कर देना, लाइक कर देना, अपने प्यार भरे कमेंट भी करते रहना। पढ़ते रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें, अपनी नोट्स भी बनाते रहें। चैनल के साथ जुड़कर हिंदी विषय के जो मॉडल पेपर मैंने प्रोवाइड कराए हैं 2023-2024 वार्षिक परीक्षा के लिए, आप उन मॉडल पेपर को भी तैयार कर लें। सामाजिक विज्ञान विषय के भी मॉडल पेपर को तैयार कर लें। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो शेयर भी कर दें। जय हिंद।